नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। तो आज हम बात करेंगे SBI share के बारे में, जो कि हमको एक अच्छा यहाँ पे पॉजिटिव आज के दिन दो परसेंट से ज़्यादा बढ़ोतरी इसमें देखने को मिली। तो अब देखिए यहाँ पे लगातार अपने लो के आसपास ही यहाँ पे अभी यहाँ एसबीआई जो शेयर है वो लगातार तीन दिन से चल रहा था और आज के दिन हमको यहाँ पे जो इसका सपोर्ट देखने को मिल रहा था उसके ऊपर हमको आज के दिन इसकी क्लोजिंग देखने को मिली है, जो कि यहाँ पे एक बढ़िया बात है। अब देखिए पिछले दिन भी हमको इस लेवल से यहाँ पे जो इसका सपोर्ट बना था काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, इसके नीचे हमको यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिली थी, जो कि यहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा दुख का कारण यहाँ पे बन सकता था, लेकिन उसके बिल्कुल विपरीत आज के दिन हमको मार्केट में एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, जिसकी वजह से यहाँ पे एसबीआई में दो परसेंट की यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिली। सो क्या अभी एक कैंडल के हिसाब से हमको यहाँ पे अभी बाय वगैरह करना चाहिए या नहीं? अगर यहाँ पे आपने बाय वगैरह किया तो इसके यहाँ पे अगले टारगेट क्या होंगे, और अगर आपको बिल्कुल यहाँ पे कंफर्म बाय करने के लिए यहाँ पे पोजीशन की यहाँ पे बनानी है तब यहाँ पे किन लेवल्स के ऊपर आप यहाँ पे बाय पोजीशन बना सकते हैं, ताकि ये जो यहाँ पे डाउन ट्रेंड है इसको हम यहाँ पे कह सकें कि यहाँ पे ये डाउन ट्रेंड जो है वो खत्म हो गया और अभी यहाँ पे एक अप ट्रेंड बन जाएगा। सो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ है वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो सबसे पहले आप देखिए निफ्टी फिफ्टी आज के दिन एक परसेंट पॉजिटिव रहा और निफ्टी बैंक यहाँ पे हमको लगातार आज के दिन पूरा दिन लगभग यहाँ पे डेढ़ परसेंट के आसपास ही पॉजिटिविटी इसके अंदर हमको देखने को मिली, जो कि यहाँ पे एक अच्छी बात है, क्योंकि आप देखिए निफ्टी बैंक हमको काफ़ी ऊपर के लेवल से लगभग यहाँ पे सैंतीस हज़ार के लेवल से यहाँ पे अभी तैंतीस हज़ार के लेवल तक यहाँ पे चल रहा है। सो लगभग यहाँ पे चार हज़ार पॉइंट यहाँ पे हमको इसमें गिरावट देखने को मिली और अभी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इसमें गिरावट हमको पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर देखने को मिली है। सो यहाँ से हो सकता है थोड़ा यहाँ पे बाउंस बैक देखने को मिले। सो सेम हमको यहाँ पे जैसा एसबीआई के अंदर देखने को मिला, सेम निफ्टी बैंक के अंदर भी देखने को मिला, बिल्कुल यहाँ पे ओवरसोल्ड के जोन के अंदर यहाँ पे चल रहा था। तो उसके बाद हमको एक अच्छा यहाँ पे बाउंस बैक जरूर आता हुआ देखने को मिल सकता था, जैसा हमको आज को देखने को मिला। सो जब तक आप देखिए यहाँ पे बैंक निफ्टी लगभग बत्तीस हज़ार आठ सौ के ऊपर यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है, तब तक यहाँ पे मैं कहूँगा एक अच्छी बात, आप यहाँ चाहे तो यहाँ पे एक बाई की पोजीशन वगैरह ले सकते हैं एसबीआई के अंदर भी। लेकिन अगर मान लीजिए इस लेवल को यहाँ पे तोड़ता है तो उसके बाद इसका जो अगला यहाँ पे सपोर्ट बनता है वो आप देख सकते हैं, ये ट्रेंड ट्रेंड लाइन के हिसाब से लगभग यहाँ पे बत्तीस हज़ार दो सौ के आसपास का यहाँ पे एक सपोर्ट इसके आप बन रहा है। सो अगर इस लेवल को भी यहाँ पे तोड़ता है तो हमको काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। सेम हमको एसबीआई के अंदर भी यही है, ये जो इसका एक सपोर्ट बना है काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे सपोर्ट है लगभग 251 के आसपास। 251 को अगर यहाँ पे ये तोड़ता है तो उसका अगला यहाँ पे जो जोन अगर लगभग 20 पॉइंट नीचे हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा लगभग तीन सौ इकतीस के आसपास। सो हम आज की बात करें तो आप देखिए जो आज का यहाँ पे पिछला काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना था, बिल्कुल उसके ऊपर ही हमको आज के दिन इसकी ओपनिंग देखने को मिली है। उसके बाद से लगातार आप देखिए हमको पहले पंद्रह मिनट आप देखिए यहाँ पे पहले पंद्रह मिनट इस लेवल के आसपास हमको ओपनिंग देखने को मिली थी, जो कि हमारा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना था। इस लेवल के नीचे इसने जाने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद आप देखिए काफ़ी वॉल्यूम के साथ हमको आज के दिन इसके अंदर बाइंग देखने को मिली, जो कि यहाँ पे एक अच्छा संकेत है एसबीआई के लिए। सो आप देखिए यहाँ पे लगातार पिछले दिन हमको यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम इसमें नहीं इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला था। जैसे यहाँ पे हमको थोड़ा यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलता था यहाँ पे प्राइस एक्शन, लेकिन यहाँ पे हमको वॉल्यूम ज़्यादा नहीं देखने को मिले थे, जो कि यहाँ पे चिंता का विषय था। लेकिन आज के दिन ऐसा बिल्कुल नहीं हमको देखने को मिला। पहले दिन पहले पंद्रह मिनट में यहाँ पे अपना लो बनाने के बाद 247 के आसपास, उसके बाद आप देखिए हमको एक अच्छी यहाँ पे रिकवरी इसके अंदर देखने को मिली। वो भी यहाँ पे आप देखिए वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हमको देखने को मिला। पिछले दिन के मुकाबले हमको जब भी बाइंग अच्छी खासी देखने को मिली है तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा वॉल्यूम हमको देखने को मिला, जो कि यहाँ पे एसबीआई के लिए एक अच्छा संकेत है। सो लोअर लेवल्स के आसपास लोगों ने अच्छी खासी यहाँ पे इसके अंदर बाइंग की, क्योंकि यहाँ पे अपने सपोर्ट के ऊपर था। जब तक यहाँ पे सपोर्ट के ऊपर ऊपर यहाँ पे रहेगा तब तक यहाँ पे मैं कहूँगा एक बहुत बढ़िया यहाँ पे एसबीआई का शेयर जो है वो अच्छी सही चीज़ यहाँ पे कर रहा है। सो अभी आप देखिए उसके बाद यहाँ पे हमको थोड़ा यहाँ पे पंद्रह मिनट के चार्ट के बाद फिर से यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा यहाँ पे हमको ऊपर जाता हुआ देखने को मिला, थोड़ी यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिली। यहाँ पे आप देखिए जब भी यहाँ पे हमको बाय आज के दिन देखने को मिला शुरू के लगभग एक घंटे के अंदर तो हमको काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम देखने को मिला, लेकिन उसके बाद जब भी हमको यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन आप देखिए देखने को मिला, शेयर जो है वो थोड़ा सा नीचे की ओर आया, तब हमको यहाँ पे इसमें वॉल्यूम ज़्यादा नहीं इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला, बल्कि वॉल्यूम जो है वो और भी कम होता हुआ देखने को मिला। जो कि यहाँ पे मैं कहूँगा कि बाइंग करते जब यहाँ पे ऊपर शेयर चल रहा था तो लोगों ने काफ़ी अच्छी यहाँ पे बाइंग की, लेकिन जब भी यहाँ पे शेयर थोड़ा कंसोलिडेट किया तो लोग यहाँ से इससे निकले नहीं, इसके अंदर यहाँ पे बरकरार रहे, जो कि यहाँ पे एक अच्छी बात। उसके बाद अब देखिए फिर से हमको वॉल्यूम के साथ यहाँ पे अच्छी बाइंग देखने को मिली। इसके बाद यहाँ पे लगभग इसका जो एक रजिस्टर था 361 के आसपास, उसके आसपास यहाँ पे इसने टच किया, इसके ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन उसके ऊपर यहाँ पे हमको एक अच्छी कोई कैंडल नहीं देखने को मिली। इसके बाद आप देखिए फिर से यहाँ पे थोड़ी हमको गिरावट ज़रूर इसके अंदर देखने को मिली, क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है वो यहाँ पे अपने हाई के बाद थोड़ा यहाँ पे हमको लास्ट के एक दो एक दो घंटे यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की ओर आता हुआ देखने को मिला, जिसकी वजह से एसबीआई में भी हमको थोड़ी गिरावट देखने को मिली। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो आज के दिन जो इसका यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, इसके ऊपर हमको यहाँ पे इसके क्लोजिंग देखने को मिली है। जब तक इस लेवल के ऊपर यहाँ पे रहेगा तब तक यहाँ पे मैं कहूँगा यहाँ पे जो डाउन ट्रेंड है वो यहाँ पे थोड़ा सा रुका रहेगा। जब भी इस लेवल के नीचे हमको यहाँ पे शेयर जाता हुआ देखने को मिलता है तब यहाँ पे मैं कहूँगा ये जो डाउन ये जो डाउन जोन इसका यहाँ पे बना हुआ है ये यहाँ पे लगातार कंटिन्यू रह सकता है। सो इस लेवल को तोड़ने के लिए इस लेवल के ऊपर हमको क्लोजिंग थोड़े दो चार दिन और यहाँ पे इस लेवल के ऊपर ऊपर यहाँ पे रहना चाहिए। सो ऐसा ही हमको आज के दिन देखने को मिला। सो अगर आपको यहाँ पे बाइंग वगैरह अभी इस लेवल के आसपास करनी है तो यहाँ पे मैं कहूँगा इस लेवल से लेके लगभग 350 से लेके लगभग यहाँ पे 370 के आसपास तक हमको यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिल सकती है।
सो यहाँ पे हो सकता है बार बार शेयर इस लेवल तक आए, उसके बाद फिर से हमको थोड़ा निचले लेवल तक आता हुआ देखने को मिले। सो आपको बिल्कुल उसी हिसाब से यहाँ पे अपनी ट्रेड वगैरह लेनी है। जब तक लगभग यहाँ पे आप देखिए 375 के ऊपर यहाँ पे शेयर जो है वो नहीं निकल जाता, लगभग 375 के ऊपर, या फिर मान लीजिए ये जो इसका यहाँ पे प्रीवियस हाई लगा था इस लेवल के ऊपर अगर यहाँ पे नहीं चला जाता तब तक यहाँ पे हम इसको जो इसका ट्रेंड यहाँ पे डाउन साइड का बना हुआ था इसको यहाँ पे ट्रेंड रिवर्सल तब तक यहाँ पे नहीं कह सकते। सो अगर आप बिल्कुल सेफ ट्रेड यहाँ पे लेना चाहते हो तो ये जो ये जो इसका लगा था पिछले दिन, अब देखिए हाई लगभग 371 के आसपास, इसके ऊपर अगर यहाँ पे हमको एक यहाँ पे अच्छी खासी टाइम थोड़ा बताता है तब आप चाहे तो इसमें बाय वगैरह कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। उसके बाद यहाँ पे लगभग आप देखिए फिर से हमको एक अच्छा यहाँ पे बुलिश ट्रेंड देखने को मिल सकता है। अगर कल की बात करें तो कल की बात आप देखिए अगर आपको बाय वगैरह की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलनी है तो लगभग यहाँ पे 361 के ऊपर यहाँ पे अगर यहाँ पे थोड़ा टाइम सस्टेन करता है तब आप इसमें फिर से बाय की पोजीशन यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अगर मान लीजिए थोड़ा मार्केट हमको नेगेटिव देखने को मिलता है तब यहाँ पे मैं कहूँगा अगर आपको यहाँ पे दोबारा 351 या 352 के लेवल से दोबारा आते हुए देखने को मिलते हैं तब यहाँ पे आप फिर से यहाँ पे बाय वगैरह की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। सो कल अगर मान लीजिए यहाँ पे अपसाइड की ओर गया तो ये आपको यहाँ पे अच्छा खासा रेजिस्टेंस होगा इस लेवल के ऊपर अगर सस्टेन कर पाता है तो उसके बाद यहाँ पे हमको एक अच्छे और अपसाइड की ओर लेवल देखने को मिल सकते हैं। सो बात करें हम आज के दिन की, तो आज के दिन लगभग हमको 19% के आसपास यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिली है और जो पिछले दिन लगभग 23% के आसपास डिलीवरी देखने को मिली थी। उस यहाँ पे डिलीवरी में ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ पे पिछले दिन के मुकाबले यहाँ पे मैं कहूँगा डिलीवरी जो क्वांटिटी है वो लगभग 86 करोड़ 86 लाख के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिल रही है। और पिछले दिन भी यहाँ पे लगभग यहाँ पे ये तीन बजे तक का डेटा है, तो आधे घंटे में फिर से हो के बराबर इसी लेवल के आसपास ही यहाँ पे हमको देखने को मिलेगी। सो जब तक यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज और डिलीवरी क्वांटिटी इंक्रीज नहीं होती तब तक यहाँ पे इसमें ट्रेंड रिवर्सल हम इसको यहाँ पे नहीं मान सकते। सो जब तक इस लेवल के ऊपर यहाँ पे नहीं जाता है, सॉरी जब तक यहाँ पे 371 के ऊपर यहाँ पे नहीं जाता तब तक यहाँ पे हम ट्रेंड रिवर्सल इसको नहीं मान सकते। सो जो लोग यहाँ पे बिल्कुल सेफ गेम प्ले करना चाहते हैं वो लगभग यहाँ पे 371, 374 के ऊपर यहाँ पे जब भी जाएगा तब आप यहाँ पे बाइंग वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमको एक बुलिश ट्रेंड यहाँ पे ओपन होता हुआ देखने को मिल सकता है। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।